दोस्तों, आज के इस video में हम बात करेंगे कि राशन कार्ड में आप नए सदस्यों का नाम कैसे जोड़ सकते हैं, क्योंकि हमने एक video बनाया था कि नए राशन कार्ड के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं, जिसमें आप में से काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आया है कि हमारा राशन कार्ड तो बना है, हम नए लोगों का नाम जोड़ना चाहते हैं, हमारे बच्चे हुए हैं उनका नाम जोड़ना चाहते हैं, फैमिली में अन्य लोगों का नाम जोड़ना चाहते हैं, तो कैसे जोड़ेंगे। हालांकि आपको बता दें, राशन कार्ड में आप जो भी प्रक्रिया करनी है वो ऑनलाइन ही कर सकते हैं। जैसे नए लोगों का नाम जोड़ना हुआ, किसी का नाम हटाना हुआ, नया राशन कार्ड बनाना हुआ, इसे डाउनलोड करना हुआ, ये तमाम काम आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इन तमाम कामों के लिए हम अलग अलग video बनाकर जानकारी आपको देंगे, जिसके लिए प्लेलिस्ट एक बना दिए है, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया होगा, उस video में आप जाकर देख पाएंगे। उस प्लेलिस्ट में सभी video को हम ऐड कर दिए हैं। फिलहाल इस video में पूरी प्रॉपर जानकारी आपको राशन कार्ड में नाम जोड़ने का है। हम आपको सारी जानकारी भी बताएंगे कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको देने पड़ेंगे, कैसे डॉक्यूमेंट को अपलोड करना, डॉक्यूमेंट का साइज कैसे आप बना सकते हैं, वो भी जानकारी बताई जाएगी। अंत तक जुड़े रहिएगा। पूरी जानकारी अगर आपको समझना है तो video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिए। चाहते हैं आगे भी इस प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस प्रकार की लगातार अपडेट आप तक मिलती रहेगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं और डिटेल में बताते हैं कि राशन कार्ड में नए सदस्यों का नाम आप कैसे जोड़ सकते हैं।
राशन कार्ड में नए सदस्यों का नाम जोड़ने के लिए आपके पास मोबाइल या लैपटॉप होगा, उसे ओपन करना है, गूगल में टाइप करना है Online Update STM। आपके सामने ये first website online update S T M dot in का मिलेगा, इसे ओपन करना है और यहीं पर देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा Bihar ration card 2024 online apply, जिस पर आपको क्लिक करना है। पूरी जानकारी आपको यहाँ पर बताई गई है, पूरी जानकारी आप यहाँ से समझ सकते हैं। नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पर हमने डायरेक्ट आपको इम्पोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में लिंक उपलब्ध कराया है। यहीं पर आप देखेंगे राशन कार्ड में नाम जोड़ने के लिए एक ऑप्शन यहाँ पर लॉगिन का मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे, या यहाँ पर भी देखेंगे लिंक आपको मिलेगा online correction on ration card, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। आपको इस website पर रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर भी आपको एक ऑप्शन लॉगिन का मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करते हैं तो आपको मेरी पहचान के पोर्टल पर रिडायरेक्ट करता है। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं। ध्यान रखेंगे, राशन कार्ड में जब भी आप किसी नए लोगों का नाम अगर आप जोड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले जो हेड ऑफ फैमिली होंगे, मतलब जिनके नाम से आपके राशन कार्ड बनाए गए होंगे, उसके नाम से रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब ये जानकारी मिलेगी कैसे, तो जो आपके राशन कार्ड होंगे, आप राशन कार्ड को जब देखेंगे तो उसमें आपको देखेंगे बताया गया होगा कि जो मुखिया होगा, यहाँ पर देखिए इस राशन कार्ड में मुखिया है, उसके बाद पत्नी है, पुत्र है, पुत्री है, तो इस अनुसार डिटेल मिलती है। तो जो मुखिया है उनके नाम से आपको अकाउंट बनाना होगा। अब अकाउंट बनाना कैसे है तो इनके ही पोर्टल पर आएंगे, एक ऑप्शन नीचे में मिलता है न्यू यूजर का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले उनका मोबाइल नंबर डालना है, जो अपने राशन कार्ड में किन्हीं सदस्य का नाम जुड़वाने आए हैं उनका नंबर डालने के बाद यहाँ पर जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा, नंबर वेरीफाई कर दीजिएगा। अब उनका जो नाम है आप राशन कार्ड पर एक बार जरूर देख लीजिएगा, जिस अकॉर्डिंग उनका नाम होगा, फर्स्ट नेम तो फर्स्ट नेम डालिएगा, लास्ट नेम जो होगा आपको डालना है। डेट ऑफ बर्थ उनका जो भी होगा उनके आधार कार्ड को देख लीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग या राशन कार्ड पर अगर उनका डेट ऑफ बर्थ दिया है तो राशन कार्ड के अकॉर्डिंग भी आप डाल लीजिएगा। कैलेंडर मिलेगा, यहाँ से सबसे पहले क्या करना है, उनका जो भी साल होगा साल को आप यहाँ से चयन करेंगे, जो महीना होगा और जो डेट होगा उसे इस अकॉर्डिंग चयन करेंगे। उनका जेंडर क्या है, वो मेल है या फीमेल है, उसकी जानकारी आपको यहाँ से चयन करना है। बाकी आपको एक यूजर नेम जो है बनाना होगा। यूजर नेम किस प्रकार बना सकते हैं, जैसा आप देखते होंगे आप अपना ईमेल आईडी बनाते हैं, ईमेल आईडी का जो भी एट the rate से पहले होगा उससे भी आप रख सकते हैं। सपोज कर लीजिए जैसे हमें यूजर नेम रखना है A B C at the rate Jan Parichay dot G O V dot in, तो इस प्रकार ये होगा। अगर मान लीजिए इस प्रकार रेड आ रहा है, इसका मतलब है कि इस नाम से यूजर नेम आपका नहीं बन सकता है। आप इसमें कुछ और जोड़ेंगे तो ये ऑटोमेटिक यहाँ से रेड हट जाएगा, तो इसका मतलब इस नाम से आप यूजर नेम बना सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, ये एरर आपको आएगा तो इसका भी समाधान हमने बता दिया। अब देखिए इसके लिए पासवर्ड आपको बनाना होगा। इसमें इन्होंने बताया है कि पासवर्ड जब भी बना तो एबीसीडी का बड़ा अक्षर, छोटा अक्षर, कोई भी सिंबल जैसे एट the rate, हच, ये सब होता है उससे दीजिए। कोई भी अंक आपको देना है। इस प्रकार का पासवर्ड एक्सेप्टेबल है, उसी पासवर्ड को कंफर्म करने और इस चेक बॉक्स पे टिक करें, I agree करें, एक ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर का जिस पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार इस पोर्टल पर आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, आपका अकाउंट जो है क्रिएट हो जाता है। अब अकाउंट बन जाने के बाद आपने जो यूजर नेम बनाया है वो यूजर नेम डालकर जो पासवर्ड अभी सेट किया उसे डालकर इस चेकबॉक्स पर टिक कर लॉगिन कर सकते हैं, या आप चाहे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर को भी चुनेंगे, अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, जो पासवर्ड सेट किया उसे भी डाल सकते हैं, या मोबाइल नंबर डालने के बाद आप डायरेक्ट चाहते हैं कि मोबाइल पर ओटीपी अनवाकर लॉगिन करना तो इस चेकबॉक्स पर टिक करें और इस चेकबॉक्स पर भी टिक करना है, साइन इन वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा। अब यहाँ पर आपको राशन कार्ड में नाम जोड़ना है तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है सर्च सर्विस का, जिसमें आपको राशन कार्ड लिख कर जैसे ही आप राशन कार्ड लिखकर यहाँ पर सर्च का जो ऑप्शन मिलते हैं इस पर आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने Bihar Ration card online का ऑप्शन मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस now का जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, पुनः इस वेबसाइट पर ही आपको रिडायरेक्ट करेगा, आपको कुछ करना है नहीं, लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करना। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलता है। अब यहाँ पर नाम ऑटोमेटिक उठा लेता है जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त डाला है। अब उनका जो नाम है राशन कार्ड पे जिस भी अकॉर्डिंग होगा उसी अकॉर्डिंग हिंदी में नाम लिखना है, उनका आधार नंबर डालना है, उनका स्टेट देखने को मिलेगा, उनका जिला जो भी होगा आप यहाँ से जिला को चयन करेंगे। बाकी उनका जो पिन कोड होगा बताएंगे, उनका एक ईमेल आईडी आपको देना है, मोबाइल नंबर देखने को मिलेगा, इस कैप्चा कोड को फिल करना है, एक ऑप्शन सबमिट का मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा। आप यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई का, जिसके नीचे एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई फॉर करेक्शन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना राशन कार्ड नंबर फिल करना होगा और एक ऑप्शन मिलेगा सर्च का, जिस पर क्लिक करना है। कई बार जब आप अपना राशन कार्ड नंबर डालकर सर्च करेंगे तो यहाँ पर एक एरर आपको मिलेगा इनवैलिड राशन नंबर। इसका क्या मतलब है, तो देखिए जो रजिस्ट्रेशन आपने किया है उन व्यक्ति के नाम से नहीं किया है जो इस राशन कार्ड का हेड ऑफ मेंबर होंगे। इन कारणों से भी आपको यह एरर देखने को मिलेगा। अब राशन कार्ड में नाम जोड़ने के लिए जिन व्यक्ति के नाम से राशन कार्ड बना हुआ है उसी व्यक्ति के नाम से अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया है और उनका ही राशन कार्ड नंबर डालकर जब सर्च करेंगे तो उनका डिटेल इस प्रकार खुलकर आ जाएगा। नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो उस राशन कार्ड में जितने भी सदस्यों का नाम जुड़ा होगा सबका यहाँ पर आपको नाम भी देखने को मिलेगा। अब इस राशन कार्ड को किनके नाम से बनाया गया है उनका नाम यहाँ पर देखेंगे, उनका नाम मिलता है और संबंध में सेल्फ मिलेगा। तो इसका मतलब है कि इस राशन कार्ड में हेड ऑफ जो फैमिली है वो खुद है, जिनके नाम से यहाँ पर सेल्फ दिखा रहा है नाम के सामने, तो उनका ही नाम। ऊपर में आपसे पूछा भी गया है कार्डधारी का मतलब परिवार के वरिष्ठ महिला, मतलब उस राशन कार्ड के जो वरिष्ठ महिला है जिनके नाम से राशन कार्ड है उनका डिटेल आपको फिल करनी है। तो उनका जो नाम होगा आप नीचे देख लीजिएगा, जिस भी अकॉर्डिंग नाम है वो नाम डालेंगे। हिंदी में क्या नाम है, उनके पिता का नाम पूछा गया है, क्योंकि कई बार देखते हैं कि पति का नाम डाल देते तो गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पिता का नाम इंग्लिश में बोला गया तो इंग्लिश में डालेंगे। उनके पिता का नाम हिंदी में जो होगा यहाँ पर आपको डालना है। उनका जो भी लिंग होगा जिनके नाम से यहाँ पर राशन कार्ड बना हुआ है वरिष्ठ जो महिला है उनका, तो यहाँ पर आप बताएंगे महिला है तो महिला ही चुनेंगे। अब कार्ड धारी से संबंध क्या है, तो मान लीजिए जो वरिष्ठ महिला है उनके ही नाम से राशन कार्ड बना हुआ है तो यहाँ पर आपको स्वयं चुनना है। बाकी उनका जो जाति होगा, जाति कौन सा है वो आप यहाँ पर बताएंगे। यहाँ पर आपको बताना है कि जो भी आपने जाति प्रमाण पत्र बनाया होगा तो जाति प्रमाण पत्र संख्या आपको डालना है। यहाँ पर बताना है कि आय का जो स्रोत है वो क्या है, हो सकता है कृषि से हो या गृहिणी हो उससे होगा, तो जो भी होगा आप यहाँ पर बता दीजिएगा। बाकी कार्डधारी का जो मासिक आय है, महीने को कितना कमा रही है वो आप बताएंगे। कार्डधारी का जो आय है उसके लिए उन्होंने जो सर्टिफिकेट बनाया है वो सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर देना है। बाकी यहाँ पर देखेंगे परिवर्तन का कारण आपको बोला गया है, जिसमें कई सारे ऑप्शन मिलते हैं। जैसे अगर मान लीजिए आपने जहाँ पहले रहता था अब वो परिवर्तित आपका निवास हो गया, तो निवास में परिवर्तन के कारण हो सकता है, या कोई ऐसे नए बच्चे आपके परिवार में जुड़े हैं जिनका जन्म हुआ है तो यहाँ पर आप जन्म को चुनेंगे। किसी को अगर जोड़ना है तो किसी का मृत्यु है, नाम हटाना है तो यहाँ पर मृत्यु को कर कर आप हटा भी सकते हैं। तो कई सारे कारण हैं, आप बता सकते हैं। तो हमें नाम जोड़ना है तो यहाँ पर हम जन्म को चुनते हैं। अब जिनके नाम से जो राशन कार्ड है उनका जो बैंक खाता है किस बैंक में है आप यहाँ से बताएंगे। उस बैंक का जो शाखा होगा वो आपको यहाँ पर चुनना है, उसका I F C code डालना है।
जो भी उनका खाता नंबर होगा उससे आपको डालना है। उनका जो पूरा एड्रेस होगा एड्रेस बताएंगे, जैसे उनका जो विलेज होगा आप विलेज यहाँ पर बता दीजिएगा, पोस्ट ऑफिस बता दीजिएगा, पुलिस स्टेशन बता दीजिएगा। 60 कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका जो डिटेल है सफलतापूर्वक सेव होता है। आप ओके वाले विकल्प पर क्लिक करें। अब यहाँ पर नीचे जब आप आएंगे तो राशन कार्ड में जो भी आप काम करना चाहते हैं, जैसे किसी का नाम जोड़ना है, किसी को हटाना है, किसी का एडिट करना है, तो आप सारा काम कर सकते हैं। इस video में प्रॉपर हम आपको जो है नाम जोड़ने का तरीका बता रहे हैं। अगले video बनाएंगे जिसमें आपको एडिट करना, नाम डिलीट करना आपको बताएंगे, उसमें क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं उसके बारे में बताएंगे। इस video में हमने बताया कि प्रॉपर आपको नाम जोड़ने के लिए सभी जानकारी आगे भी हम बताएंगे कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको देने पड़ेंगे। जैसे देखिए जहां पर ये रेड लगा हुआ है, इसका मतलब है कि आप नाम हटाना चाहते हैं तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर एडिट जो आपको इस प्रकार का कलर है इसका मतलब एडिट है, उसमें सुधार कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर बताया गया कि राशन कार्ड में अगर आप नाम जोड़ना चाहते हैं तो उसका कलर ये है। इसके लिए जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक ऑप्शन यहाँ पर देखिए नाम जोड़ने के लिए मिलता है ऐड मेंबर का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, जहां पर जिनका भी नाम आप जोड़ना चाहते हैं उनका जो नाम होगा आप यहाँ पर इंग्लिश में लिखेंगे। हिंदी में आपको नाम लिखना है तो इंग्लिश में लिखने के बाद स्पेस जैसे ही डालेंगे तो ऑटोमेटिक ये हिंदी में हो जाएगा। उनका पति या पिता का जो नाम होगा इंग्लिश में आपको लिखना है, इस प्रकार आप इंग्लिश में डालिएगा, क्योंकि ये डेमो पर्पज से हम आपको बता रहे हैं। आपका एक्चुअल जो डाटा होगा आप अपने आधार के अकॉर्डिंग ही फिल करेंगे, इन बातों को ध्यान रखिएगा। उनका जो पिता या पति का जो नाम होगा हिंदी में आपको यहाँ पर बताना है। उनका जेंडर क्या है, पुरुष है या महिला है, उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, कैलेंडर मिलता है। यहाँ से सबसे पहले क्या करिएगा, उनका जो साल होगा, मान लीजिए आपका बच्चा को आप जोड़ रहे हैं तो उनका जो साल होगा, जो महीना होगा, यहाँ से बढ़ा घटा भी सकते हैं और जो डेट होगा उसे इस अकॉर्डिंग चयन करेंगे, उम्र बता देगा। बाकी वो विवाहित है या अविवाहित है उसकी जानकारी आप बताएंगे। कार्ड धारे से संबंध क्या है, मतलब जिनका आप नाम जोड़ते हैं वो आपका हो सकता है बहन हो, भाई हो, माँ हो, पिता हो, बीवी हो या बेटा है, बेटी है, जो भी हो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से उनसे संबंध बताएंगे। और जिनका भी नाम जोड़ रहे हैं उनका आधार नंबर क्या है वो देंगे, उनका मोबाइल नंबर देंगे, अगर नहीं है तो उनके अभिभावक का मोबाइल नंबर दे दीजिएगा। बाकी जो नाम आप जिनका भी जोड़ रहे हैं वो करते क्या है वो आपको यहाँ पर बताना होगा। तो इसमें ऑप्शन मिले तो ठीक है, नहीं तो आप अन्य को भी चुन सकते हैं। हो सकता है बच्चा अभी आपका पढ़ाई ही कर रहा हो तो अन्य को चुन दीजिएगा। बाकी आय का स्रोत आपको बताना है। अगर जिनका नाम जोड़ते हैं वो इनकम करते हैं किसी भी स्रोत से, कृषि से या किसी अन्य माध्यम से, तो आप बताएंगे। नहीं करते हैं, अगर पढ़ाई करते हैं तो आप एनए बता सकते हैं, या नहीं पता तो एनए लिखिएगा। मासिक आय आपसे पूछा गया है तो उसकी जानकारी, जैसे आप अपना राशन कार्ड बनाए होंगे, आप अपने बच्चे के जोड़ रहे हैं तो आपका इनकम जो भी होगा उससे आप 12 से जो है गुना भाग कर लीजिएगा, पता चल जाएगा कि महीना का कितना आपका इनकम है, वो आप यहाँ पर बताएंगे। अगर आप दिव्यांग है तो यहाँ पर एस करिएगा, नहीं है तो नो करेंगे। ये जिनका जोड़ रहा है वो दिव्यांग है तो एस नो में आपको उसकी जानकारी देनी है, नहीं है तो नो करें। एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर देखिए ऐड मेंबर का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार उनका जो नाम है नीचे में ऐड हो जाएगा, जिनका येलो कलर से आपको शो करेगा। तो देख लीजिएगा, अगर नाम बिल्कुल सही है, आपने जिनका जोड़ा है तो उनका नाम आ चुका है। और भी सदस्यों का नाम जोड़ना है तो एक ऑप्शन मिलेगा ऐड मेंबर का, जिस पर क्लिक करना है। फिर इसी अकॉर्डिंग उनका भी सारा नाम डिटेल जो जिस अनुसार आपने फिल किया है उसी अनुसार फिल कर कर यहाँ से आप ऐड कर लीजिएगा। अगर ऐड नहीं करना है तो आप यहाँ से इसको कैंसिल कर सकते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट एंड गो इंडक्चर वेरिफिकेशन का, जिस पर क्लिक करना है। एक बार अच्छे से पूरी जानकारी को देख लेंगे, मिलान कर लेंगे। पूरी जानकारी अगर आपका सही है तो आपको सिंपली नीचे आना है। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है, कुछ डिटेल आपसे पूछी जाती है, जैसे आपके पास जो है तीन पहिया चार पहिया वाहन नहीं होने चाहिए। ये सब जो डिटेल है आप सब पर क्या करें, नो वाले विकल्प पर क्लिक करें और नीचे में जब देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलता है डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए, submit and go document upload, जिस पर क्लिक करना है। जिसमें सबसे पहले सामूहिक फोटो आपको देने होंगे, जिसमें जितने भी सदस्य आपके राशन कार्ड में है जिनका आप जोड़ भी रहे हैं उनका भी फोटो सभी लोग मिलाकर एक फोटो खींचिए, उसे अपलोड यहाँ पर करना है, सौ के बी में आपको देना होगा। उसके बाद आपको सिग्नेचर आपको देना है, सिग्नेचर हेड ऑफ फैमिली जो होंगे उनका सिग्नेचर आप लगाइएगा। बाकी यहाँ पर देखिए सेलेक्ट डॉक्यूमेंट, जो कि एक एमबी में ही आपको डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं, तो यहाँ पर किनका डॉक्यूमेंट देना है, तो यहाँ पर देखिए ध्यान रखना है कि सबसे पहले आधार कार्ड आपको देना है, जो हेड ऑफ फैमिली है उनका, उसके आधार कार्ड के नीचे उनका सिग्नेचर होना जरूरी है। जिन व्यक्ति का नाम जोड़ रहे हैं उनका भी आधार कार्ड दीजिए, उनका भी सिग्नेचर आपको लगा देना है। इसके अलावा जो निवास प्रमाण पत्र होगा वो निवास प्रमाण पत्र हेड ऑफ फैमिली जो होगा उनका आपको देना है। बैंक पासबुक आपको देना है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। इसके अलावे इनकम सर्टिफिकेट मांगा गया तो ये नीचे दीजिएगा, कास्ट सर्टिफिकेट नीचे देना है। ये जो डॉक्यूमेंट हमने चार पांच बताया उन डॉक्यूमेंट को, जैसे हेड ऑफ फैमिली का आधार कार्ड सेल्फ अटेस्टेड, जो लोगों का नाम जोड़ रहे हैं उनका आधार कार्ड सेल्फ अटेस्टेड, आपका निवास प्रमाण पत्र जो होगा उसको आपको देना होगा। इसके अलावा आपका पासबुक होगा वो देना होगा। इन सबको एक पीडीएफ बनाना होगा। इसके लिए क्या करना है, आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउजर है ओपन कर कर लिखेंगे कन्वर्ट जेपीजी टू पीडीएफ, आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट मिलेगा। यहाँ से सेलेक्ट जेपीजी पे जाएंगे। मान लीजिए आपने चार पांच डॉक्यूमेंट को इस प्रकार स्कैन कर कर सेल्फ अटेस्टेड कर कर रखा है, सबको सेलेक्ट कर कर ओपन करेंगे और यहाँ से कन्वर्ट टू पीडीएफ करेंगे। इस प्रकार आपका ये जो डॉक्यूमेंट है वो पीडीएफ बन चुका है, उसे आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और उसे ही आपको यहाँ पर अपलोड करना है। फिर आपका इनकम सर्टिफिकेट जो होगा उसको यहाँ पर अपलोड करना है, बाकी कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। ये सब डॉक्यूमेंट आपको देना जरूरी है। नीचे आना है, यहाँ पर आपको घोषणा करना है। नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा upload document and final submission का, जिस पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार डॉक्यूमेंट देना है, या जितने भी लोगों का आपके राशन कार्ड में नाम है उन सबका भी आप राशन आधार कार्ड जो है अटैच कर सकते हैं। इससे और भी वेरिफिकेशन होने में समय ज़्यादा नहीं लगेगा। तो ये सब जो डॉक्यूमेंट है वो सब देने में कंजूसी नहीं करिए, सबका डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड, बाकी जो डॉक्यूमेंट दे रहा है सबका सेल्फ अटेस्टेड, मतलब डॉक्यूमेंट के नीचे आपका साइन होना जरूरी है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो मतलब नए राशन कार्ड में नाम जोड़ने के लिए सभी सदस्यों का जो आधार कार्ड है, पहले से नाम जुड़ा है, उनका आधार कार्ड होना चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड, सबका साइन करवा लीजिएगा। पासबुक है जो हेड ऑफ फैमिली का, उनका पासबुक देना है, उनका निवास प्रमाण पत्र देना है, उनका जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट वो देना है। यहाँ पर सबका अलग अलग कॉलम है, तो ये डॉक्यूमेंट आप एक पीडीएफ में नहीं बनाइएगा, इसको इसमें अपलोड करिएगा। बाकी जो अन्य डॉक्यूमेंट है आपको सेलेक्ट डॉक्यूमेंट में एक ही पीडीएफ में आपको बनाकर यहाँ से फॉर्म को सबमिट कर देना है। उसके बाद आपका जो नाम जोड़ने की प्रक्रिया है ऑनलाइन सबमिट हो जाता है। अब सबमिट होने के बाद आप इसका स्थिति ऑनलाइन ही चेक कर सकते हैं। यहीं पर देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, जिस पर क्लिक करेंगे और अपना एप्लीकेशन का स्टेटस यहाँ से आप देख सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस बताया कि नए लोगों का राशन कार्ड में नाम कैसे जोड़ते हैं। देखिए ऑनलाइन कर देने से ऐसा नहीं है कि आपको जल्दी में ही आपका नाम जुड़ जाता है, इसके अलावा भी कई सारी वेरिफिकेशन स्टेज होती है। जिन लोगों का नाम जोड़ा है उनका डिटेल वेरीफाई होती है, वेरीफाई होने में समय लगता है। आप समय समय पर इसका स्थिति देख सकते हैं, जिसकी जानकारी हमने बता ही दिया। जैसे ही नाम जुड़ जाता है फिर आप नए राशन कार्ड डाउनलोड करेंगे तो उनका नाम उसमें दिखा देगा कि उन सदस्यों का नाम जुड़ भी गया है। बाकी हमारा ये अपडेट आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर कीजिए। अगर आप नए राशन कार्ड बनाना चाहते हो वीडियो यहाँ पर मिलेगा। राशन कार्ड में से किसी का नाम हटाना चाहते हैं या करेक्शन करना चाहते हो वीडियो यहाँ मिलेगा, उसे देखकर आप समझ सकते हैं। धन्यवाद।